हाई दोस्तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल टेक्निकल दिलसाद में और आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा यूनिवर्सल कोपी एप क्या है और यूनिवर्सल कोपी एप को आप कैसी यूज़ कर सकते हैं जानने के लिए इस वीडियो को बिल्कु से लाट तक देख लेते हैं और आप ये समझ लेते हैं यूनिवर्सल कोपी एप क्या है और इसके क्या क्या यूज़ है और क्या इसका फाइदा है तो दोस्तों मैं आपको गरांटी देता हूँ आप इस एप्लिकेशन को इस्ट्रॉल किये भीना नहीं रहता होंगे और आप लोगे इस एप्लिकेशन का शाम लाव उठाये उससे पहले मैं रिक्वेश्ट करना चाहूँगा अगर आपने भी तक इस विडियो इस वीडियो नहीं किया है तो प्लीज आप इस वीडियो ल nuclear भी पर और सेPS पहले पाने के लिए तो दोस्तों यूनिवर्सल को एप् description में दिया है और आप description में दिये हुए link से universal copy app को अपने phone में असानी से install कर सकते हैं अब इस application को जब आप पहले बार open करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का interface आ जाता है आपको दोस्तों यहाँ पर काफी सारी setting मिलती है जैसे के universal copy tracker option और यहाँ पर आपको मिलता है disable animation about share या फिर privacy policy about यहाँ पर दोस्तों आपको इसकी किसी भी setting को छेटने की जुरत नहीं है आपको सबसे पहले जो इसकी important setting है जो आपको करनी जरूरी है वो मैं आपको बता देता हूँ आपको simple यहाँ पर universal copy है सामने यहाँ पर जो option है enable करने का आपको यहाँ पर इस पर click करना है और उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके एंटरफेस आ जाएगा आप यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसे पड़ सकते हैं आपको यहाँ पर उसके बाद open setting पर click करना है और उसके बाद आपके mobile की accessibility setting है वो open हो जाएगी और आपको यहाँ पर दिखाई देगा universal copy और यह which will perform this action अब आपको यहाँ पर okay पर click कर देना है और उसके बाद यह setting आपके mobile में enable हो जाएगी अब आपको यहाँ से back कर देना है और आप यहाँ पर देख रहे हैं universal copy हमारे mobile में activate हो चुगा है अगर आप यहाँ पर scroll down करेंगे तो notification में भी आपको universal copy activate दिखाई देगा activate universal copy mode मतलब इस वक्त हमारा universal copy mode activate है अब यह use करने के लिए बिल्कुल ready है अब हम इसका आराम से use कर सकते हैं अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ अगर आप TikTok user हो और TikTok पर like बढ़ाना चाहते हैं तो आपने TikTok पर काफी सारी ऐसी वीडियो देखी होंगी जिन में आपको यह ब कर सकते हैं लेकिन दोस्तों universal copy का यही फैदा है अगर आपके mobile में universal copy application इंस्टॉल होता है और यहां पर activate होता है तब इस case में आप यह hashtag को आसानी से copy कर सकते हो simple आपको इन notification में universal copy पर एक बार click करना होता है और उसके बाद आपके screen के चारों तरप यहां पर green line आ जाएगे और उपर लिखा हुआ आजाएगा universal copy mode of the text you want to अब आपको जो भी keyword copy करना है उस पर कुछ समय के लिए hold करना है जैसे कि यहां पर मैंने hold किया और यहां पर दोस्तों नीचे अगर आप ध्यान देंगे तो universal copy जो hashtag है उस पर select हो चुका है और copy option आ चुका है यहां पर click करके भी हम copy कर सकते हैं और यहां पर click करके भी हम copy कर सक हैं तो हम वह भी कर सकते हैं मैंने आपर copy पर click किया और बढ़ी आजानी से यह hashtag यहां से copy हो चुका है दोस्तों यहां पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा यह जरूरी नहीं है आप टिक्टोक से ही hashtag copy करने के लिए universal copy का use करें बहुत सारे application ऐसे होते हैं जो हमें copy क करने का option नहीं देते तो आप universal copy की मदद से किसी भी application से कोई भी text को copy कर सकते हैं तो हमारी यह video देखने के लिए आपका तहदिल से सुक्रिया